सामूहिक प्रार्थना तो अच्छी बात है, किंतु अकेले प्रार्थना भी अवश्य करनी चाहिए, फिर भले ही वह एक मिनट के लिए ही हो। अंत में हृदय में निरंतर ईश्वर की रटना होनी चाहिए और यह तब तक संभव नहीं है जब तक अकेले प्रार्थना करने की आदत न हो। अकेले प्रार्थना तो सोते, स्नान करते और खाते या कोई भी क्रिया करते समय की जा सकती है। इससे मन हल्का हो जाता है। ऐसा अनुभव न हो तो प्रार्थना कृत्रिम समझ जानी चाहिए। किसी मनुष्य अथवा वस्तु को ध्यान में रखकर प्रार्थना की जा सकती है, उसका फल भी मिलता है, लेकिन निस्वार्थ भाव से की गई प्रार्थना आत्मा और जगत के लिए अधिक कल्याणकारी होती है। प्रार्थना का प्रभाव अपने पर होता है। तात्पर्य यह है कि इससे अंतरात्मा अधिक जागृत होती है और जैसे जैसे जागृति आती जाती है वैसे वैसे प्रभाव का विस्तार फैलता जाता है। प्रार्थना हृदय का विषय है। मुंह से प्रार्थना बोलने आदि की जो क्रियाएं हैं वे हृदय को जागृत करने के लिए हैं। यह जो निशीम शक्ति हमें बाहर से दिखाई देती है वही हृदय में भी है और उतनी ही व्यापक है। प्रार्थना में श्रद्धा क्यों नहीं? श्रद्धा या तो अपने अंदर से प्राप्त की जाती है या फिर वह वहाँ स्वतः प्रकट होती है। प्रत्येक देश और प्रत्येक काल में जो ऋषि मुनि हो गए हैं, उन्होंने निर्विवाद रूप से जिस बात की साक्षी दी है उससे तुम्हें यह विश्वास हो जाना चाहिए कि सच्ची प्रार्थना केवल होठों से बुदबुदाई नहीं जाती। सच्ची प्रार्थना कभी झूठी नहीं पड़ती। निस्वार्थ सेवा प्रार्थना ही है।